सनातन धर्म में भगवान सूर्य की पूजा का विशेष महत्व बताया गया है। भगवान सूर्य की पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और घर में सुख समृद्धि का आगमन होता है। सुनिए Local18 से खास बातचीत करते हुए उत्तराखंड के उधम सिंह नगर जिले के वरिष्ठ आचार्य पंडित अरुणेश मिश्रा क्या बोले।
पंचदेवों में जैसे देखा जाता है कि सूर्यदेव, सूर्य भगवान जो है प्रत्यक्ष दिखाई देते हैं। इनका पूजन प्रत्येक दिन प्रत्येक मनुष्य को करना चाहिए। पूजन में प्रातःकाल स्नान ध्यान करके शुद्ध वस्त्र धारण करें। उसके पश्चात सूर्योदय जब होता है, सूर्योदय से एक घंटे एक घंटे के अंदर ही सूर्य भगवान को जल अर्पित करना चाहिए, अर्घ देना चाहिए। अर्घ में पात्र में चावल है, रोली है, लाल पुष्प है, ये डाल करके भगवान सूर्य को अर्घ दें। अर्घ में ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र बोल करके अर्घ दे सकते हैं। अन्य अन्य बड़े मंत्र भी हैं, लेकिन वो मंत्र सभी को बोलना संभव नहीं है, तो छोटा मंत्र ही करके ओम सूर्याय नमः करके भी मंत्र से जल दे सकते हैं। जल देने के पश्चात भगवान सूर्य नारायण को प्रणाम करना चाहिए, पृथ्वी माता को प्रणाम करना चाहिए। पृथ्वी माता का मंत्र है ओम नमो अस्तु सर्पेभ्यो एके चा पृथ्वी मनु ये अंतरिक्षे ये दिव्या सर्पेभ्यो नमो नमः, वास्तुदेवताभ्यो नमो नमः। वास्तु देवता जो हैं पृथ्वी के शेषनाग जी, उनको भी प्रणाम करें। और आदित्य हृदय स्तोत्र का हर रविवार को पाठ भी करना चाहिए, जिससे जिन जातकों की कुंडली में सूर्य की स्थिति कमज़ोर होती है वो मजबूत करने के लिए एवं शुभ फल प्रदान करने के के लिए सूर्य भगवान का आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ भी करना चाहिए। गुड़ और चने भी गौ माता को खिलाने चाहिए, बच्चों को वितरण करने चाहिए, ऐसे भी सूर्य भगवान प्रसन्न होते हैं। और सूर्य भगवान का मंत्र भी जाप करना चाहिए। ओम जपा कुसुम शंकाशम काशी प्रेम महादुतिम तमोरिंग सर्पापगणम प्रणतोष्मि दिवाकरम सूर्याय नमः, ये मंत्र भी है सूर्य भगवान का, इसका भी जाप करना चाहिए। जिन घरों में सूर्य भगवान का पूजन होता है उन घरों में हमेशा खुशहाली बनी रहती है, रोग दूर होते हैं, क्योंकि सब ग्रहों के राजा सूर्य भगवान हैं। और प्रत्यक्ष में सूर्य भगवान दिखाई भी पड़ते हैं, जैसा कि शास्त्रों में और प्रचलन में भी बताया गया है कि सूर्य भगवान की उपस्थिति में जो कार्य किया जाता है वो संपूर्णता सिद्ध होता है। वेदों के मंत्र हों, सूर्य भगवान की उपस्थिति जब सूर्योदय हो जाता है उसके बाद ही किए जाते हैं। अन्यान्य भी धर्म कार्य जो हैं सूर्य भगवान की उपस्थिति में करने से संपूर्णता सिद्ध होते हैं और घर में खुशहाली बनी रहती है।
उधम सिंह नगर से वेद प्रकाश Local18 के लिए।